So hey guys, welcome back to our own YouTube channel Civil Technical. Again trolley refuge construction पे एक और इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आए हैं दोस्तों। प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि रेलवे साइड में, Railway track के साइड में TrolleyRefuge को क्यों कंस्ट्रक्ट किया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है इसको बनाना। दूसरी चीज़ थी दोस्तों कि इसके डायमेंशंस क्या होते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कि जो अंदर अंदर आपका होना चाहिए वो होना चाहिए थ्री बाई थ्री, तीन मीटर बाई तीन मीटर होना चाहिए। उसके बाद आपका सौ एम एम का वॉल है, डेढ़ सौ भी कर सकते हो। छः सौ आपके वॉल की हाइट, जो पैरापेट वॉल आप देख रहे हो यहाँ पे, इसका जो हाइट रहेगा वो पॉइंट सिक्स यानी कि छः सौ एम एम होना चाहिए और उसकी थिकनेस हंड्रेड एम एम होना चाहिए। और जो स्लैब हाइट होता है, मतलब जो फिनिशिंग आपका जो स्लैब हाइट है वो रेल लेवल के हाइट पर रहेगा। जो रेल लेवल का जो हाइट होगा वही आपका स्लैब का हाइट रहने वाला है। तो आपने उस वीडियो को नहीं देखा है डिटेल वीडियो दोस्तों, तो उस वीडियो को ज़रूर देखिए और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा इनिशियल लेवल से। तो आपको लिंक आई बटन पर मिल जाएगा। आज एडिशनल कुछ और भी चीज़ें हैं जो TrolleyRefuge construction में इंपॉर्टेंट है, वो आज मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करो, बेल आइकन का जरूर से प्रेस करो, इससे आपको हमारे लेटेस्ट अपडेट हमेशा सबसे पहले मिलते रहेंगे। तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले मैं शुरू करूंगा यहाँ पे जो आप स्लोप वॉल देख रहे हो। प्रीवियस वीडियो में मैंने इस बात को नहीं बताया था, लेकिन इसको कंस्ट्रक्ट करने का, बनाने का पीछे का जो रीज़न है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो इसको जानना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। तो इनर वॉल तो चले ठीक है, जो ड्रेन का इनर वॉल था उसको हमने उठा दिया, और कितना उठाया था ये एक चीज़ मैं समझाता हूँ आपको, थोड़ा आसान हो जाएगा। ये जो आपका इनर वॉल होता है ना ड्रेन का, वो आपके फॉर्मेशन लेवल पे होता है, ठीक है। ये आपका फॉर्मेशन लेवल है, तो इसका भी जो लेवल होगा वो फॉर्मेशन लेवल पे होगा। सिर्फ 130 एम एम डाउन होता है, यहाँ पे ग्रेडियंट प्रोवाइड किया जाता है ताकि पानी इधर से होते हुए आपके ड्रेन में चला जाए, ठीक है। तो ये आपका मोटा मोटी फॉर्मेशन लेवल हो गया। अब मैंने आपको बताया था कि आपका जो स्लैब है, स्लैब की जो हाइट रहेगी वो कितनी रहती है आपके रेल हाइट के हिसाब से। जितना आपका रेल हाइट होगा उतना ही आपके स्लैब का फिनिशिंग हाइट होगा, मतलब स्लैब टॉप उतना होने वाला है। तो फिर आप वॉल कितना उठाओगे, तो स्लैब की जो थिकनेस आपको प्रोवाइड करनी है 125 mm, ठीक हो गया। अभी क्या है कि ये आपका फॉर्मेशन है, एक चीज़ आप नोट डाउन कर सकते हो, फॉर्मेशन से Railway track का जो हाइट होता है वो होता है 740 mm। फॉर्मेशन से Railway track का हाइट होता है 740 mm। तो ये आपका इनर वॉल ऑलरेडी कितने में है, फॉर्मेशन पे। मतलब कि अगर हमको इसको यहाँ पे TrolleyRefuge बनाना है, ऐसे तो ड्रेन पर्पज से ये इतना ही रहता है, फॉर्मेशन लेवल पे रहता है, लेकिन अब मुझे यहाँ पे क्या बनाना है, ट्रॉली बनाना है। तो अब मैं क्या करूँगा, इसको उठाऊँगा। कितना उठाऊँगा, तो ये तो 500 है या फॉर्मेशन लेवल है, फॉर्मेशन लेवल से TrolleyRefuge का जो फिनिशिंग होगा वो कितना हो जाएगा, 740 पे, ठीक है। लेकिन हमें 740 तक वॉल को नहीं उठाना है। 740 आपका क्या है, फिनिशिंग है किसका, स्लैब का। तो हमें स्लैब का जो डेप्थ है उसको उसमें सब्ट्रैक्ट कर देना है, ठीक है। तो जैसे मैंने आपको बोला स्लैब डेप्थ कितना, 125, तो चलो उसमें क्या करेंगे, 740 में 125 को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो लाइक आपको 615 mm मिलेगा। आप 610 कर सकते हो, थोड़ा बहुत 10-20 mm डाउन रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है। तो आप क्या करोगे कि अपने वॉल को स्लैब से 125 mm डाउन करके उठा दोगे, ठीक है। उसके बाद फिर आपका स्लैब कास्ट हो जाएगा। तो अभी क्या है कि यहाँ पे slope wall, slope wall provide करने का पीछे का रीज़न क्या है कि ये आपका जो ट्रैक है, यहाँ पे ट्रॉली है, ये जो बीच में जो स्पेस देख रहे हो ना, बाद में इसको क्या करना है, ब्लास्ट से फिलअप कर देना है, क्योंकि यहाँ पे अगर ट्रॉली मैन आता है, ट्रेन आता है, तो क्या करेगा वो ट्रॉली को लेके पहले यहाँ आना पड़ेगा, फिर ऊपर चढ़ाना होगा, ट्रॉली का वेट काफ़ी ज़्यादा होता है, तो ऐसा नहीं होगा, यहाँ से ब्लास्ट स्लोप में यहाँ पे आ जाएगा। ठीक हो गया, यहाँ पे पूरा ब्लास्ट रहेगा ताकि ईजिली वो ट्रॉली को उठा के इसके ऊपर रख पाए। ठीक है, तो अगर यहाँ पे ब्लास्ट आप लेकर आते हो और इस वॉल को हाइट नहीं करते हो तो फिर क्या होगा कि ब्लास्ट रोल डाउन होकर आपके ड्रेन में आ जाएगा। ठीक है, ड्रेन को वो जाम करेगा। तो हमें क्या करना पड़ा, तो फिर हमने यहाँ पे स्लोप वॉल को एक्स्ट्रा हाइट पे उठा दिया, क्योंकि जब आप यहाँ पे ब्लास्ट रखोगे तो ब्लास्ट रोल डाउन करके आपके ड्रेन में ना चला जाए, इसलिए यहाँ पे हमने वॉल प्रोवाइड किया। और ब्लास्ट इतना ज़्यादा भी रोल डाउन नहीं होगा कि पूरा इधर तक आ जाएगा, इसलिए हमें मैक्सिमम हाइट तक जाने की ज़रूरत नहीं है। हमने यहाँ से वॉल लेवल पे उठाया जो हमें उठाना था, that is formation six one fifteen M M, और फिर यहाँ से हमने ज़ीरो करके इसको स्लोप में बना दिया। ठीक है, अभी समझ में आ गया कि स्लोप में क्यों बनाया गया। हाँ, डिस्टेंस कितना रखना है, ये जो आपका स्लैब फेस था, मतलब वॉल फेस था जहाँ स्लैब एंड हो रहा है, वहाँ से 2.5 metre this side and 2.5 metre another side, मतलब टोटल 5 मीटर आपको एक्सटेंड करना है, ढाई टू पॉइंट फाइव मीटर एक तरफ और 2.5 मीटर दूसरे तरफ। उसके बाद क्या था कि आउटर वॉल, वैसे तो ड्रेन में आपको आउटर वॉल तो पूरा थ्रू आउट प्रोवाइड करना है, बट हमने यहाँ पे थ्रू आउट क्यों नहीं प्रोवाइड किया, क्योंकि सामने में हार्ड रॉक है और ये जो प्रोजेक्ट था बहुत पीछे चल रहा था, अर्जेंट बेसिस पे इसको कंप्लीट करना था, और अगर हार्ड रॉक है तो आप अगर यहाँ पे आउटर वॉल नहीं भी प्रोवाइड करते हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं थी, क्योंकि पीछे मिट्टी नहीं है, मिट्टी को रोकने के लिए हमें आउटर वॉल यानी कि रिटेनिंग वॉल प्रोवाइड करना होता है, बट यहाँ पर कोई मिट्टी नहीं है तो उसको रिटेन करने के लिए वॉल की ज़रूरत नहीं है। अभी ये साफ़ हो जाएगा, उसके बाद इस पर कुछ आने वाला नहीं है क्योंकि पीछे आपका हार्ड रॉक है। बट जहाँ पे आपको ट्रॉली बनाना है वहाँ पे तो आपको ये प्रोवाइड करना ही होगा। क्या प्रोवाइड करना होगा, आउटर वॉल। ठीक है, आउटर वॉल और इनर वॉल का भी जो हाइट है वो सेम रहने वाला है। ठीक है, एक लेवल पे आएगा, मतलब कि आपका फॉर्मेशन से सिक्स वन फिफ्टीन या फिर छः सौ एम एम। तो ठीक है, जैसे मैंने आपको बोला कि सम रीज़न हमें यहाँ पे आउटर वॉल एक्स्ट्रा प्रोवाइड नहीं करना था, पीछे हार्ड रॉक है और अर्जेंट भी था, काम को कंप्लीट करना था, बट स्टिल आप यहाँ पे देख रहे हो कि हमने स्लैब के बाद भी आउटर वॉल को कुछ दूरी तक एक्सटेंड किया है। ठीक है, ठीक है, हमें अगर वाटर वॉल उठाना भी था स्लैब के पर्पज़ से, तो जहाँ पे स्लैब आपका ख़त्म हो रहा था वहीं पे हमारा आउटर वॉल भी कंप्लीट हो जाता, मतलब 3.2 मीटर, क्या कि 3 मीटर तो अंदर का है और सौ सौ एम एम का है आपका वॉल है, मतलब टोटल जो लेंथ हो जाएगा वो 3.2 मीटर, मतलब 3.2 मीटर में आउटर वॉल को ख़त्म कर देना चाहिए था। ये एक्स्ट्रा 2.5 मीटर क्यों प्रोवाइड किया गया है, ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है समझना इस चीज़ को। अभी देखो क्या है कि यहाँ पे आपका जो स्लैब है वो प्रोजेक्शन में जा रहा है, मतलब नीचे कोई भी सपोर्ट नहीं है। ये जो स्पैन था क्लियर स्पैन वो 600 का था, ये 300 का, ये 300 का, टोटल अगर देखोगे तो यहाँ से यहाँ तक 1.2 मीटर है। 3.2 या 3 मीटर के हिसाब से देखोगे तो 1.8 मीटर का प्रोजेक्शन है, मतलब 1.8 मीटर में आपके स्लैब पे कोई भी सपोर्ट नहीं है। तो आने वाले टाइम में क्या होगा, स्लैब बैठ जाएगा, ठीक है, बैठना ही बैठना है, क्रैक्स होगा, डेवलप होगा और फिर वो टूट भी सकता है।
ठीक है, लोड अगर आपको बहुत ज़्यादा पड़ गया तो, तो उसको रोकने के लिए क्या किया गया, यहाँ पे बैकफिल किया गया, मिट्टी डाला गया, बोल्डर्स वगैरह डाला गया। बेटर है कि कुछ बोल्डर्स डालो फिर मिट्टी डालो, और खाली मिट्टी डालते हो तो प्रॉपर तरीके से उसको कॉम्पैक्ट करना होता है, वरना मिट्टी बैठेगा तो फिर आने वाले टाइम में ये भी कमज़ोर हो जाता है। अब मिट्टी डाल दोगे अगर, और अगर ये आउटर वॉल को एक्सटेंड नहीं करोगे तो क्या होगा, ये जो मिट्टी के फेस है वापस ड्रेन में आ जाएगा। तो ये मिट्टी वापस से ड्रेन में नहीं आए, इसलिए आपको आउटर वॉल को और ज़्यादा एक्सटेंड करना पड़ा। डिस्टेंस कितना है, अगेन जितना हमने स्लोप वॉल को एक्सटेंड किया था उतना ही इसको भी एक्सटेंड किया, that is 2.5 metre this side and 2.5 metre another side. तो ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है दोस्तों। हालांकि ये चीज़ आपको नहीं मिलेगा, इसलिए नहीं मिलेगा क्योंकि मैक्सिमम जगह पे ये आउटर वॉल थ्रू आउट होता है, ऐसा नहीं कि बीच में छोड़ दिए और फिर आउटर वॉल कर रहे हैं, ऐसा नहीं होता है, आउटर वॉल करना ही पड़ता है। यहाँ पे ऐसा रीज़न था, बट ये स्लोप वॉल का फंडा बहुत इंपॉर्टेंट था दोस्तों। ब्लास्ट आपको यहाँ पे स्लोप में प्रोवाइड करना है। अभी ये गैप है, TrolleyRefuge का जो मोटर ट्रॉली होता है उसका वेट काफ़ी ज़्यादा होता है, तो फिर यहाँ पर लेकर आना, फिर उसको उठा के ऊपर लेके जाना काफ़ी दिक्कत है, इसलिए यहाँ पे स्लोप में क्या करेंगे, ब्लास्ट रख दिया जाएगा और फिर ये ब्लास्ट रोल आउट करके आपके ड्रेन में नहीं आ जाए, इसलिए हमने यहाँ पे स्लोप वॉल प्रोवाइड किया गया है बोथ साइड। तो होप आपको इसके पीछे का कंसेप्ट समझ में आ गया होगा। और TrolleyRefuge construction से या फिर railwayconstruction पे अगर आपको और वीडियोस चाहिए तो प्लीज़ मुझे comment करके बता सकते हो। अदरवाइज अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, चैनल को Subscribe करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। Thank you.